Hey guys, welcome back to our new video guys. तो आज मैं ऋषिकेश से जा रहा हूँ Neelkanth की तरफ और ये जो अपनी यात्रा होने वाली है ये यात्रा है पैदल की। और मैं आपको रास्ता बताऊंगा कैसा माहौल है, कितनी दूर पड़ता और किस रास्ते से आपको जाना चाहिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे एक पहले राम झूला था, लक्ष्मण झूला था, उससे जाना पड़ता था, लेकिन अभी ये नया झूला बना है जानकी झूला। अभी हम जानकी झूले से जाएंगे ऊपर, मैं आपको दिखाता हूँ। ये मेरे सामने है जानकी झूला, इससे जाएंगे। मैं लेके चलता हूँ एक बार पुल पे। और गाइज एक बात और, ये वीडियो थोड़ी लंबी रहने वाली है क्योंकि इसमें हम ट्रैकिंग भी करेंगे, पहाड़ पे चढ़ाई करेंगे पैदल। और अभी मैं पुल पे आ चुका हूँ। ये देखिए इस पुल पे 3 लेन है। ये बीच में पैदल चलने के लिए और राइट लेफ्ट में आने और जाने के लिए बाइक्स के लिए स्पेशल। बाइक्स होगी, रेडी होगी, गाड़ी नहीं आ सकती इस पुल पे। और इस बीच वाली लेन में ही है आने का और जाने का रास्ता। ये देखो साइड में ये गंगा नदी है। और गाइज ये जो पुल है ये अभी नया नया ही बना है। और गाइज अगर आपको विदाउट मनी ट्रैवलिंग करनी है या फिर मतलब बहुत ही कम पैसों में ट्रैवलिंग करनी है तो आप मेरी वीडियोस देख सकते हैं। ये पूरी सीरीज़ है, ये 5वां दिन है, मतलब जो ये मैं वीडियो डाल रहा हूँ ऋषिकेश से Neelkanth तक की, ये 5वां दिन है हमारी ट्रिप का। तो ये विदाउट मनी रहने वाली है हमारी ट्रिप। तो गाइज आप बने रहे हमारी वीडियो में। अभी आगे चलते हैं। ये पुल काफ़ी लंबा है, 300-400 मीटर लंबा पुल होगा ये। ये देखिए गाइस, ये बाइक वगैरह, ये इस साइड से आने का रास्ता है और इस साइड से जाने का रास्ता है। और बहाव देखिए एक बार नदी का। अभी थोड़ा कम पानी है गंगा नदी में, लेकिन ये सावन के टाइम पे पूरी भर जाती नदी। और गाइज मैंने पता किया, ये जो ट्रैकिंग की है मतलब ऋषिकेश से Neelkanth तक की दूरी, ये पैदल में 13 से 14 किलोमीटर की रहने वाली है। तो गाइज बिल्कुल मज़ा आ जाएगा अगर आप बाबा की भक्ति में, महादेव की भक्ति में लीन होकर जाओगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब ये कंप्लीट हो गई आपकी जर्नी। तो गाइज थोड़ी दूरी कंप्लीट कर लेते हैं और फिर से स्टार्ट करते हैं वीडियो। और गाइज इस पुल से जब कोई गाड़ी जाती है तो यार थोड़ा पुल हिलने लग जाता, ज़्यादा नहीं हिलता दूसरे राम पुल या लक्ष्मण झूले के मुकाबले। ये जानकी झूला ये थोड़ा कम झूलता क्योंकि अभी लेटेस्ट बना हुआ है। तो गाइज ये एग्जिट है जानकी झूले का, ये अभी अभी बना है, मैंने बताया था आपको।
ये देखो हनुमान जी की मूर्ति बनी हुई है यहाँ पे। तो गाइज यहाँ झूले से एग्जिट होते ही आपको लेफ्ट साइड में ये बोर्ड लगा मिल जाएगा, neelkanth mahadev mandir, पैदल जाने का रास्ता। आप बाइक भी लेके जा सकते हो यहाँ से। तो अभी जाएंगे उस साइड आगे, पहाड़ की तरफ थोड़ा थोड़ा चढ़ना स्टार्ट हो गए हम। और गाइज ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली, मैं आपको स्टार्टिंग में बता रहा हूँ, क्योंकि यार मेरे को ऐसी फील आ रही है, बिल्कुल मज़ा आ जाएगा। अभी दोपहर के 12 बज रहे हैं, धूप तो है थोड़ी थोड़ी, लेकिन यार कोई दिक्कत नहीं, इतनी ज़्यादा भी नहीं है। ये लगा लो बिल्कुल थोड़ी थोड़ी धूप पड़ रही है, लेकिन जब पेड़ों में से जाएंगे ना हम रास्ते में तो इतनी धूप नहीं लगेगी। सो गाइज 11:47 हो चुके हैं, मैंने पहले बताया था 12 बजे का टाइम हो रखा। तो देखते हैं कि मतलब कब ये चढ़ाई फिनिश होगी हमारी, कितने घंटे में हम कवर कर सकते हैं पैदल। और 11:47 हुई है अभी। और ये देखिए रास्ता चालू हो गया है यहाँ से ढंग से, मैं दिखाता हूँ आप। यहाँ से बढ़िया रास्ता स्टार्ट हो गया है। ये देखो गाड़ियाँ भी खड़ी है रास्ते में, और आपको खाने के लिए बहुत आइटम मिल जाएंगे। और एक और बात बताना चाहता हूँ मैं आपको, जितनी आप ऊपर जाते जाओगे उतना थोड़ा कॉस्टली खाना मिलता जाएगा आपको। तो अगर आपको कुछ लेना है तो नीचे से ही ले लीजिए, कि ऊपर डबल ट्रिपल रेट हो जाते हैं थोड़ा जितना ऊपर चढ़ते हैं हम। तो भाई पानी नीचे से ही भर के लेके जाएं, ऊपर मेरे ख्याल से तो पानी मिलने नहीं वाला। ये चढ़ाई करते टाइम ही नीचे टूटी लगी हुई है, यहाँ से पानी भर सकते हो आप। तो गाइज थोड़ा आगे चलते ही ये सामने यहाँ पे ये आपको चौकी दिख रही होगी, इससे राइट साइड में लेना आपको, ये चौकी दिखे यहाँ से राइट साइड में चलना है। और ये देखो पैदल मार्ग 4 बजे शाम से लेके शाम के 6 बजे तक बंद रहेगा, क्योंकि यहाँ पे हाथी और चीते वगैरह का ख़तरा ज़्यादा रहता है। वो तो आप चलोगे ना यहाँ पे तभी आपको आइडिया लग जाएगा, पता लग जाएगा, क्योंकि यार ऑफ सीजन में भीड़ भी इतनी ज़्यादा नहीं रहती, तो कई बार यार निकल आते हैं जानवर यहाँ पे रोड्स पे। तो गाइस चलते हैं, हमारी जर्नी शुरू हो गई है। और मैंने अभी बताया था पानी यहाँ नीचे से ही भर के ले जाएं, क्योंकि यार आगे का पता नहीं होता कि पानी ऊपर मिलेगा या नहीं मिलेगी। हमने तो यहाँ पे ले लिया पानी, ये बोतल रही है हमारी, भर ली हमने। सो गाइस यार मेरे पैर में चोट लग रखी है, आपको पता ही है, आपने मेरे पिछली वीडियोस देखी होगी तो। सो इसलिए मैंने शूज़ नहीं पहने, क्योंकि यार मतलब लगते हैं जब चढ़ाई के ऊपर चढ़ते हैं तो पाँव पे। तो अभी मैंने जूते नहीं डाल रखे, सो मैं बिना जूतों के ही चढ़ाई कर रहा हूँ ऊपर की तरफ।
84 कुटिया राइट साइड में। और काफ़ी गाड़ियाँ आ रही है अभी, मेरे ख्याल से आगे जाके एक पैदल का रास्ता अलग से जाएगा। और गाइस ये दोनों तरफ जंगल ही जंगल है। तो अगर आप ट्रैवल करें तो यार अकेले मत ट्रैवल करिए, किसी के साथ में करिए, या मतलब आप अकेले भी आते हैं तो मतलब कोई ग्रुप बना लीजिए, जैसे पीछे से वहाँ स्टार्टिंग पॉइंट से ही उनके साथ जा सकते हैं, अकेले मत आइए आप। तो वीडियो को थोड़ी देर में करता हूँ स्टार्ट, थोड़ी यार चढ़ाई कर लें अभी। सो गाइस अभी 12:06 हो गई है और मैंने 1.5-2 किलोमीटर की चढ़ाई कर ली। ये पीछे देखो ढलान और जंगल ही जंगल है भाई दोनों साइड। और अभी पैदल वाला रास्ता स्टार्ट नहीं हुआ, मतलब पैदल और गाड़ी दोनों के लिए रास्ता है। सो गाइज स्वेटिंग स्टार्ट हो चुकी है क्योंकि यार एकदम खड़ी चढ़ाई है, लेकिन मज़ा आ रहा है क्योंकि मैंने अपने फ़ोन में अभी सॉन्ग चला रखे थे महादेव के। तो भाई जब गाने सुनते सुनते चढ़ते तो पता नहीं लगता बिल्कुल भी। तो भाई अल्टीमेट मज़ा आ रहा है। सो गाइज ये देखिए नीलकंठ पैदल मार्ग, यहाँ से जाना पैदल। ऋषिकेश बैराज 8 किलोमीटर, हरिद्वार 34 किलोमीटर। तो ये थोड़ी सी ट्रैकिंग करने के बाद पैदल वाला रास्ता चालू हो चुका है, आगे गाड़ी नहीं जाती यहाँ पे। मैं भी बाइक जाती हो लेकिन फिर वही पंगा रहेगा खड़ी करने का। देखो नीलकंठ महादेव जाने का पैदल रास्ता 8 किलोमीटर, यहाँ से 8 किलोमीटर है। तो इसका मतलब गुरुद्वारे में से चले थे, यहाँ तक अभी हमने 4 किलोमीटर का रास्ता कवर कर लिया। 1.5 से 2 किलोमीटर की यहाँ पे ट्रैकिंग हुई है, मतलब चढ़ान वाली। तो अभी जाएंगे पैदल वाले रास्ते पे। और अभी तो मेरे आगे पीछे मेरे को कुछ नहीं दिख रहा। और बंदर देखो गाइस, आपको दिख रहे हो तो। और यहाँ जगह जगह पे बोर्ड लगे हुए हैं, मतलब शेर बाघ चीतों के या एलिफेंट के, क्योंकि ये उनका रिजर्व्ड एरिया है, रिजर्व उनके लिए। तो गाइस अभी करते ट्रैकिंग चालू। देखिए गाइस स्वेटिंग शायद दिख नहीं रही हो, लेकिन पसीने बहुत ज़्यादा शुरू हो गए आने। तो गाइस बंदर देखो रास्ते में, लंगूर बंदर है।
सो गाइस यहाँ पे बंदर बहुत ज़्यादा है, तो आप खाने की चीज़ें वो अंदर ही रखें, मतलब बैग में या छुपो के, नहीं तो ये आपके हाथों में से छीन लेंगे। और यहाँ पे गाइडलाइन भी है ऋषिकेश में कि आप जंगली जानवरों का कुछ खिला पिला नहीं सकते, जैसे बंदर हो गए या और कोई जानवर हो गया, उनको कुछ खिला पिला नहीं सकते आप। यार चढ़ने से पहले मेरे को याद थी, लेकिन यार माइंड से स्लिप हो गई। अगर आप पहाड़ के ऊपर ट्रैकिंग कर रहे हैं तो यार एक लाठी ले लीजिए, उससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। लाठी से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है, लाठी ले लीजिए गाइस, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और रास्ता बिल्कुल टूटा हुआ है यार, पैरों में चुभ रहे हैं कंकर, ये देखिए। और ये हर साल बनाते हैं रास्ता, लेकिन यार टूट जाता है ये फिर से, हर साल बनाते हैं इसको। और गाइस आपको रास्ते में बहुत सारे लोग नशा करते दिख जाएंगे, तो गाइस बिल्कुल गलत बात है ये। आपको बहुत जगह पे मिल जाएंगे, बहुत जगह पे क्या, जगह जगह पे रुक के कोई कोई से नशे कर रहा है, कोई कोई से नशे कर रहा है। तो गाइस दूर रहे इन बातों से, दर्शन करने आए हो आराम से दर्शन करो।
पन्ना टांगता तो थोड़ा नहीं लगता, गर्मी कम लगता है।
ये कितने की चिलम? 10 रुपये।
टांगने पन्ना थोड़ा।
सो गाइस ये देखिए आप 10-10 रुपये में दे रही हैं चिलम, जिससे धूम्रपान करते हैं लोग, नशा वगैरह करते हैं। और भाई हद से ज़्यादा करते हैं, हद से ज़्यादा इस रूट पे तो हद से ज़्यादा। पता नहीं इनके पैर नहीं चलते क्या नशा करे बिना। तो यार जूते डाल के ही आना, रास्ता बहुत ही ख़राब है, चुभ रहे हैं कंकर, ये देखो बिल्कुल चुभ रहे हैं कंकर। तो यार जूते पहन के ही आना यार। ये देखो बाबा जी बैठे हुए।
एकदम खड़ी चढ़ाई यार, बिल्कुल खड़ी चढ़ाई है, आगे झुक के चढ़ना पड़ता है, बिल्कुल खड़ी चढ़ाई है। और पसीने देखिए, ये देखिए गाइस आगे तक बिल्कुल खड़ी चढ़ाई आ चुकी है। खड़ी के यार सारी खड़ी चढ़ाई है, जब पहाड़ के ऊपर चढ़ ही रहे हैं तो सारी खड़ी चढ़ाई है। और गाइस किसी को अपनी फिटनेस चेक करनी हो तो एक बार यार पहाड़ पे ट्रैकिंग करके ज़रूर देखना। Neelkanth, this is the sign on the way. आपको जगह जगह पे साइन मिल जाएंगे चढ़ाई के लिए। बहुत रास्ता ख़राब है यार। तो गाइस ये देखिए शॉर्टकट है यहाँ पे। ओहो हो, देखिए भाई बिल्कुल खड़ी चढ़ाई है यार। ओहो भाई साहब, घना रास्ता बच जाए इस तरह। और देखिए यार बहुत ऊपर है। मैं देख छोरी मैं बनाऊँ भाई यूट्यूब पे चैनल है मेरा, मैं बनाया। देखिए गाइस बहुत ऊंची चढ़ाई है यार। हाँ भाई देखिए अभी भी बहुत ऊपर पड़ा है और भाई फिसलने के बहुत ज़्यादा चांस है, कम से कम भी 50-60 मीटर की चढ़ाई होगी और बिल्कुल खड़ी है।
आगे बस आगे रास्ता आ गया। इतनी देर पर रुक गया।
कैसी चढ़ाई है भाई? बहुत खड़ी चढ़ाई है। अगर यार कोई बच्चा या बूढ़ा देख रहा तो बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप इस रास्ते से आओ, क्योंकि बिल्कुल खड़ी चढ़ाई यार, नहीं तो इस बोतल की तरह जाओगे लुढ़कते हुए।
इधर से और खड़ी रास्ता पड़ेगी ना एकदम।
ओह, ओह, बहुत ही खतरनाक चढ़ाई थी यार, बहुत ज़्यादा। आगे नहीं लूँगा शॉर्टकट, इससे अच्छा तो रोड से ही आ जाता। बहुत ज़्यादा ऊंची चढ़ाई, मेरे को लगा कमी है, बहुत लंबा शॉर्टकट था यार। बाकी यार मेरी सांसों से अंदाज़ा लगा ही रहे होगे कितनी खड़ी चढ़ाई थी। मैं बाकी इजीली चढ़ गया था, लेकिन जब से ये शॉर्टकट लिया ना, बहुत ही यार मुश्किल चढ़ाई थी यहाँ पे और बहुत ज़्यादा ऊंची थी। तो यही सजेस्ट करूँगा भाई, रोड से ही आओ। तो गाइस ऊपर चढ़ रहे थे, अभी रुके हैं, एक और दूसरा शॉर्टकट लिया था, लेकिन यार बहुत मुश्किल है चढ़ाई। और ये जो सामने आ रहे हैं कपल्स, ये हमारे साथ ही आए थे, हम शॉर्टकट से आए थे, वो उस साइड से तो बराबर ही पहुँचे हैं। तो यार मेन रोड से ही आना, शॉर्टकट का कोई फ़ायदा नहीं है। तो गाइस कुछ भाई बैठे हुए हैं, उनसे पूछते हैं, कहाँ से हो भाई?
अच्छा, कैसी है चढ़ाई यहाँ की?
चढ़ाई बहुत।
तो आप क्या प्रेफर करना चाहोगे, शॉर्टकट से या मतलब रोड से?
बाई रोड से, बाई रोड चलेंगे।
और क्या सजेस्ट करोगे, मतलब जूते पहन के आना चाहिए या बिना जूतों के?
चप्पल पहन के आनी चाहिए भाई।
तो गाइस देख, क्योंकि चप्पलों में यार ठीक मतलब अगर जूते पहनते हैं तो छाले पड़ जाते पैर में, जैसे उतरते हैं तो वो लग जाते हो, और पैदल आते हैं तो आप रास्ता देख रहे हो बिल्कुल कंकर पत्थर है। तो यही सजेस्ट करेंगे भाई कि आप चप्पल पहन के ही आओ। बाकी यार बहुत मज़ा आ जाएगा आपको चढ़ाई करने में अगर आप महादेव की भक्ति में लीन होकर चढ़ते हो तो। तो गाइस लोग बोलते हैं कि यार पैदल नहीं चढ़ा जाएगा, मतलब गाड़ी में आते। तो ये देखो, ये 1 साल की गुड़िया है, ये भी अपने पापा के साथ आई हुई है और चढ़ाई कर रहे हैं दोनों। तो ये बोलते,
बिल्कुल आसान रास्ता है जी आने का बिल्कुल।
क्या नाम है भाई साहब आपका, कहाँ से हो आप?
सतीश कुमार है, हरियाणा से, डिस्ट्रिक्ट सोनीपत।
हरियाणा सोनीपत से। मैं जींद से हूँ भाई।
अच्छा फिर
तो भाई देखो गाड़ियों में आते हैं तो यार वो भी अलग अलग चॉइस है, जैसे कोई बूढ़ा हो या कोई लेडीज हो जिसके घुटनों में दर्द हो, जिससे चढ़ाने जाए वो आ सकता गाड़ी में। लेकिन यार अगर सच्ची श्रद्धा से आओगे तो आपको पैदल ही अच्छा रहेगा।
पैदल ही अच्छा रहेगा और जल्दी पहुंच जाते, कोई थकावट महसूस नहीं होती।
हाँ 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 हाँ
आते समय तो ऐसा होता है बिल्कुल गए ही नहीं है।
हाँ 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 हाँ। तो देखो यार बच्चे भी आ रहे, लेडीज़ भी बैठी हुई है, देखो ये बच्चे भी चढ़ रहे 2-2 3-3 साल के। तो यार आप भी आ सकते, कोई ऐसी इशू वाली बात नहीं है। और ज़्यादा लंबी चढ़ाई भी नहीं है, 10-12 किलोमीटर की चढ़ाई।
बस
और रोज़ रोज़ नहीं कर, आपको रोज़ रोज़ नहीं करनी है चढ़ाई यार, साल में या 2-3 साल में एक बार चढ़ाई करनी होती है, आप कर लोगे, कोई कष्ट वाली बात नहीं है।
जितना कष्ट करोगे उतना भगवान शंकर आपको ज़्यादा फल देगा।
हाँ तो भाई यही बात है, तो आप पैदल चढ़ाई कर सकते हो। <laughs>
क्या कह रहा है, क्या कह रहा है?
तो भाई जी चढ़ाई है यार, काफ़ी रास्ता कवर कर लिया हमने। और ये वैष्णो देवी माता के मंदिर वाली चढ़ाई से तो यार थोड़ी खड़ी चढ़ाई है, देख रहे हो बिल्कुल खड़ी चढ़ाई है। ये देखिएगा जमा बिल्कुल जंगल ही जंगल है, पूरा जंगल है यार। आप चारों साइड देखोगे पूरा जंगल है, पूरा जंगल है यार। ये देखो बाबा जी आ रहे हैं ऊपर से। कहाँ से हो भाई?
मोदी नगर।
मोदी नगर से। तो भाई कैसा लग रहा चढ़ाई करके?
चढ़ाई का बढ़िया लग रहा है, पहले भी करनी है चढ़ाई तो
तो गाड़ी में भी आए हो आप कभी, मतलब पैदल ही आए हो?
नहीं।
तो क्या बोलना चाहोगे जो घर पे बैठे हैं? हाँ जी भाई, हाँ मिस्टर ग्राउंड बीस्ट के नाम से भाई। हाँ भाई यूट्यूब पे।
तो कैसा लग रहा भाई यार, गर्मी तो आज ज़्यादा है फिर भी।
बहुत ज़्यादा गर्मी है,
तो गाइज उमस बन रही है बिल्कुल। तो भाई यार गर्मी ज़्यादा, मैं तो यही सजेस्ट करूँगा सुबह सुबह ही चढ़िए आप, 6-7 बजे आ जाओगे। अभी तो 1-1:30 का टाइम हो रखा है, तो गर्मी बहुत ही ज़्यादा भाई।
कठिन चढ़ाई बहुत है,
हाँ
बहुत कठिन चढ़ाई।
बहुत कठिन चढ़ाई है भाई, सबसे कठिन चढ़ाई यही है।
हाँ चढ़ा हाँ। तो गाइज मैं तो यही सजेस्ट करूँगा कोई बच्चा बूढ़ा या लेडीज़ हो जिसके घुटनों में प्रॉब्लम हो तो यार इस चढ़ाई पे मत आएँ, गाड़ी में ही प्रेफर करें यहाँ पे। और कोई जवान है जिसको एडवेंचर करना वो चढ़ सकता है यहाँ पे, उसको पता लग जाएगा एडवेंचर क्या होता है रियल। <laughs> तो गाइज ये देखिए लोग रास्ते में आराम कर रहे हैं।
सीधा तो है पर चलना भी तो बहुत है भाई पत्थरों पे। 3 दिन के अंदर कवर कर दोगे।
हर हर शंभू शंभू शिव महादेव शंभू शंभू शिव महादेव, हर हर शंभू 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 शिव महादेव। आराम से शिव महादेव शंभू। देखो गाइस ये लेडीज भी डंडी ली हुई थी हाथ में, इसका बहुत बेनिफिट होता है। और कोल्ड ड्रिंक वगैरह खाने का भी मिल जाएगा आपको रास्ते में। ये देखो देखो बिस्कुट वगैरह, कोल्ड ड्रिंक, शिकंजी भी ले सकते हो यहाँ से। और यहाँ पे बैठ भी सकते हो आप थोड़ी देर। कितने की आइसक्रीम? 10 रुपये 20 रुपये। पुलिस चौकी, सुरक्षा गार्ड चौकी। खड़ी चढ़ाई यार बिल्कुल। बाकी मज़ा आ रहा है यार। यहाँ पे विश्राम करने के भी है। 12:06 पे स्टार्ट किया था चढ़ना, 1:13 होगी, 1 घंटा 10 मिनट हो गए। काफ़ी रास्ता कवर कर लिया हमने।
तभी तो ये बेचारी इसको ये चल तो लेगी लेकिन अब इसको आ रही नहीं, अब इससे ना परेशान कर रही है बहुत, चल नहीं पा रही पर भैया थोड़ी हेल्प कर दो।
चलो चलो बेटा चलो चलो, आजा, एक उंगली आप पकड़, चलो रुक जा। तो आज ये देखो यार बिल्कुल पत्थर ही पत्थर है।
भाई।
ना हम तो
गाइस ये देखिए यार, पहाड़ियों में से रास्ता, पूरी गुफा सी बनी हुई है। ये देखो। कहाँ से हो भाई?
दादरी से।
दादरी से। कैसा लग रहा है चढ़ाई करके? आप होया है दर्शन करके?
नहीं भाई, कैसा कैसा आए हूँ।
अच्छा, अभी ऊपर जा रहे हो?
हाँ ऊपर जा रहे।
कैसी है चढ़ाई यहाँ की?
बढ़िया भाई।
और मज़ा आ रहा है ऊपर चढ़ने में?
भाई बिल्कुल मज़ा ही आ रहा।
मतलब ये मतलब भक्ति में लीन होके आओगे बाबा की भक्ति में तो आनंद आ जाएगा आपको।
हाँ।
तो गाइस चलिए चल ऊपर चढ़ते हैं। तो गाइस ये देखिए,
मैं जींस पहन ली तो बहन बैठे ना
तो गाइस ये देखिए, बूढ़े बूढ़े लेडीज भी चढ़ रही हैं पैदल। तो भाई कहाँ से हो आप?
रोहतक से भाई।
रोहतक से। तो मम्मी को लेके आए हो?
मम्मी हमसे सारे लेकर रही है।
<laughs> तो भाई क्या कहना चाहोगे, कैसी चढ़ाई है?
बढ़िया चढ़ाई है बोलेगी। मम्मी तो 15वीं 20वीं बार आ रही, गिनती भी भूल रही।
जय भोले की आंटी।
ये उम्र होगी।
पैदल पैदल ही चढ़ाई करते हो हर बार?
पैदल हर बार पैदल।
तो गाइस ये देखो, जवान जवान लड़के भी गाड़ी में या बाइकों में आते हो। और देखिए ताई की एज 70-80 साल की होगी और ये भी पैदल चढ़ाई कर रही है। तो गाइस मैं तो यही बोलना चाहूँगा, देखो यार मोटिवेशन, भक्ति हो। तो गाइस ये देखिए कितनी खड़ी चढ़ाई है, वो देखिए घूम के बिल्कुल खड़ी चढ़ाई है। और रोड तो यार काफ़ी टूटा हुआ है, गंदा रोड है, कंकर चला रहे पैरों में। ये देखिए पहाड़ नीचे, काफ़ी खड़ी चढ़ाई है यार, बहुत खड़ी चढ़ाई है। हर हर शंभु शंभु शिवा महादेव शंभु शंभु शंभु। ओ भाई साहब गंगा मैया देखो भाई, जिसी पॉइंट से देखिए गंगा मैया दिख रही है। वाह यार, बस धूप के कारण गर्मी ज़्यादा लग रही है, धूप चली जाए और ठंडी हवा चल जाए ना, बिल्कुल मज़ा आ जाएगा। ये देखो गंगा मैया यार, मज़ा आ गया यार। तो गाइस काफ़ी ऊपर चढ़ चुके हैं, अभी टाइम हो गया 2:20। ये सीढ़ियाँ आ गई है यहाँ पे। ओहो, हर हर महादेव।
हर हर महादेव।
बहुत ऊंची चढ़ाई यार। हर हर महादेव,
हर हर महादेव,
हर हर महादेव ताऊ, हर हर महादेव ताऊ।
हर हर महादेव।
ये देखो भाई, ये देखो रास्ता, ये देखो लैंडस्लाइड हो रखी है यहाँ से। ये देखो रास्ता टूटा हुआ है नीचे की साइड। यहाँ से देखो कितना गहरा है, बिल्कुल खड़ी चढ़ाई यार। बाकी यार धूप नहीं होती तो मज़ा आ जाता बिल्कुल। जय भोले की ताऊ। देखिए गाइस ये ब्रेड पकौड़े कितने का भाई?
15।
अरे ये पकौड़े
पकड़ी 50 के 250 रुपये।
ये देखिए गाइस 15 रुपये का पकौड़ा है और 50 के 250 ग्राम पकौड़े हैं और मज़ा आ जाएगा आपको बिल्कुल ऊपर। ये देखिए गाइस लस्सी, मीठी लस्सी, फ्रूटी, बिस्किट वगैरह सब कुछ मिल जाएगा आपको यहाँ पे खाने के लिए और रास्ते में हर जगह पे मिल जाएगा आपको।
हम बेटा बड़े बूढ़े थक जाते हैं और सही चोरे तो हाल चढ़े चले जाते हैं।
अच्छा 6 बजे चले थे आप और 11:30 बजे, 5.5 घंटे में पहुँचे।
हाँ
5 लग गए होंगे कम से कम। तुमने जल्दी चले जाएंगे हम तो भैया बैठे बैठे गए।
सही चोरे तो हाल पहुंच जाते, तुम
<laughs>
हाँ तो भैया थक जाते हैं तो बैठ जाते
जैसे तो बेटा जो चढ़े चले जा रहे हैं, वे अपना कहूँ के लौट जाते हैं।
हाँ ये तो है। हाँ
हाँ
वो तो पलटी सी आ लग रही जाला तो उसमें तो लेटे का चढ़ गई है चढ़ाई नहीं यहाँ लग रही तो नीचे ही है।
बड़े आदमी का तो। कैसे हो गए आंटी दर्शन?
खूब भाई भाई बेटा दर्शन तो बढ़िया भाई हैं, भीड़ तो बेटा होती है, तुम जाने के कहूँ जाओ तो, पर दर्शन तो बढ़िया है गए खूब।
भीड़ थी ऊपर? भीड़ थी?
दर्शन तो बढ़िया
झरना चल रहा पानी का ऊपर?
हैं
है कछु है भीड़ हो जगह कछु
झरना झरना नहीं चल रहा?
नहीं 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 माना है कोई झरना करना।
पानी ना चालू झरना पर तो वैसे।
हाँ वो पैप लगा दिया है, चल लो।
हाँ चल रहा है ना।
हाँ नावे धोवे को साधन हते
हाँ चल ले।
वो पंप पे चल रहा है,
माँ खूब
अरे
पंप लगा रखा है।
पंप।
वो ही झरना था, पैप लगा दो
हाँ हाँ कौन आओ
अच्छा, नहा सकते हैं वहाँ पे?
खूब और का नागे तो दर्शन है रहे और का बना ना जाता लोग
और यहाँ तो पसीना हमें जैसी है रे
नहीं चल रहा होता
हाँ
जाता तो नहा के नहीं दर्शन
ना दिल टूट जाता,
हैं।
करें।
नहीं पानी होता दिल टूट जाता।
हाँ।
और क्या।
इतनी दूर से चढ़ के झरने।
तो गाइस 2:37 हो गई है और यहाँ पे आराम करने के लिए भी जगह दी गई है। आप लौट भी सकते हो, बैठ भी सकते हो। ये मेज़ लगे हुए हैं और यहाँ पे ये देखो बैठ भी सकते हो। और 12:06 पे चले थे, अभी 12:36 के आसपास हो रखी है और ज़्यादा दूर नहीं बसा अभी, बस ये नीचे उतरते ही है। तो यार गर्मी लग रही थी तो अभी टी शर्ट निकाल दी है क्योंकि यार पसीने आ रखे हैं बहुत ज़्यादा गर्मी में। अभी ऊपर झरने में नहाएंगे थोड़ी देर और यार देखते हैं थोड़ी गर्मी कम हो जाए तो, क्योंकि धूप बहुत ही ज़्यादा पड़ रही है। ये देखो ऊपर से ये गंगा मैया है। गाइस अभी मैं वो रास्ता दिखाता हूँ जो गाड़ी से आते हैं और या पैदल आते हैं, तो वो एक जगह पे आके मिल जाते हैं, मतलब आगे पैदल ही जाना पड़ता। तो यहाँ से है वो रास्ता, ये छोटा सा गांव है शायद, तो यहाँ मिलते हैं सभी इस रास्ते से आके। तो गाइस यहाँ पे मिलते हैं सभी। तो कोई गाड़ी में आया हो या पैदल आया हो, यहाँ से सबको पैदल ही जाना पड़ता आगे। ये देखिए गाइस बंदर, ये लंगूर बंदर है, कैसे बैठा हुआ शांत बिल्कुल। ये देखिए गाइस बंदर, ओ हो हो हो, ठंडी ठंडी हवा। ये देखिए गाइस पानी की बोतल्स। ये देखिए बंदर बैठा हुआ, पहुंचने ही वाले हैं बस। तो गाइस यहाँ पे आप खाना भी खा सकते हो, ऊपर पहुंचने ही वाले हैं हम। और ये कूलर देखिए गाइस, ये कूलर है, आपने ऐसा कूलर पहले कभी नहीं देखा होगा। देखो तो क्या क्या भाई आपके पास खाने के लिए?
कढ़ी चावल, दाल चावल, सब्जी चावल।
अच्छा, कितने कितने रेट है इनके?
20 रुपये प्लेट कढ़ी चावल, दाल चावल।
आप या फुल?
आप 20 रुपये, फुल 30 रुपये। और थाली है पूरी 40 रुपये में, 4 रोटी 3 सब्जी चावल।
अच्छा अच्छा, ये तो फिर नीचे से भी सस्ता हो गया।
हाँ, सस्ता से आधा आधा हो गया।
हाँ आधा हो गया भाई नीचे। तो भाई ये देखिए ऊपर 12-13 किलोमीटर की चढ़ाई करने के बाद भी भाई यहाँ पे सेवा कर रहे हैं।
हाँ, Neelkanth से 2 किलोमीटर पुनरासू गांव पड़ता है, टावर के पास,
हाँ हाँ, पुंडरासू टावर के पास है ये पुंडरासू गाँव। ये भाई को देख लीजिए, बहुत बढ़िया खाना मिलता है यहाँ पे और बजट फ्रेंडली भी है। और ये जो आप ये कोल्ड ड्रिंक वगैरह ठंडी देते हो?
चिल्ड फ्रिज की।
अच्छा, बिल्कुल चिल्ड।
हाँ,
तो गाइस ये जितनी भी कोल्ड ड्रिंक रखी हुई ये भी सारी चिल्ड देते हैं भैया।
आ जाओ आ जाओ आ जाओ। कढ़ी चावल दाल चावल 20 रुपये प्लेट, 20 रुपये प्लेट। रोटी खाओगे 40 रुपये की थाली है, 4 रोटी 3 सब्जी चावल।
ये गाइस देखिए इनका चूल्हा, ये देखिए पहाड़ों के नीचे बैठने का घर वगैरह। क्या कर रही है? हाय, क्या कर रही है? शर्माव है, शर्मा गई यार। सो गाइस अभी Neelkanth 2 किलोमीटर रह गया हमारा, पुंडरासू गांव में पहुंच गए थे हम। और ये टावर है यहाँ पे इस गांव में, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो अगर आप यहाँ पे आओ तो टावर के पास से 2 किलोमीटर रह जाएगा। और गाइस मेरे को लग रहा है यार पाँव में छाले बन जाएंगे, क्योंकि पत्थर बहुत ही ज़्यादा थे पीछे, यहाँ पे भी चुभ रहे हैं क्योंकि खाल नरम हो जाती चलते चलते। मेरे को चोट लग गई थी इसलिए नहीं पहन रहा था मैं शूज़ वगैरह। ये देखिए गांव की तरफ जाने का रास्ता, यहाँ से गांव की तरफ जाने का रास्ता है ये। और ये देखिए गाइस ये थोड़ी समतल ज़मीन आई है यहाँ पे, बहुत लंबा चलने के बाद। देखिए सोलर प्लेट लगी हुई लाइट वाली। ओ हो हो, ये देखिए गाइस जलेबी, मक्खियाँ भी बना रही है यार, पकौड़े। ये देखिए रोटी, मैगी, पकौड़ा।
कितने रुपए प्लेट है भाई?
40 रुपये, 4 तंदूर की रोटी है, चावल है, 3 सब्जी,
40 रुपये। 4 तंदूर की रोटी, चावल और सब्जी, 3 सब्जी है।
3 सब्जी,
कौन कौन सी?
दाल है, कढ़ी है, आलू मटर है, राजमा है।
दाल कढ़ी, आलू मटर और राजमा। तो गाइस ये रोटी है तंदूर की। तो यार बढ़िया, नीचे से भी सस्ता मिल रहा है ऊपर। तो कौन सा गाँव है ये?
1500।
पंडरासू गाँव, टावर के पास। तो गाइस ये भाई देख लीजिए, बहुत बढ़िया खाना दिख रहा है लगने में। तंदूर की रोटियां दे रहे हैं और 3 सब्जियां दे रहे हैं। 3 सब्जियां, 4 रोटी और ओके ओके भाई, खाएंगे वापस आते टाइम खाना। तो यार नीचे से तो सस्ता, तो यार नीचे से तो सस्ता ही लग रहा खाना, क्योंकि नीचे 60 रुपये की प्लेट देते हैं खाने की और ये 40 रुपये में दे रहे हैं। तो बढ़िया यार, आप खा सकते हो यहाँ पे, क्योंकि यार चढ़ाई बहुत लंबी है, तो आप यहाँ पे रुक के खा सकते हो खाना। और बल्कि ऐसे चढ़ाई करने के बाद तो ज़्यादा भूख लगती है। जैसे अब जलेबी दिख रही थी पीछे, घर पे हम बेशक ना खाए, लेकिन यहाँ पे आने के बाद जलेबी पकौड़े ऐसे खाने का मन करता है और मज़ा भी आता है यार, खानी भी चाहिए बाहर आके ऐसे। तो गाइस ये देखिए, ये पुंडरासू गाँव है, यहाँ पे खेती भी होती है, ये सामने देखो, सही है यार, समतल ज़मीन है थोड़ी यहाँ पे। तो गाइस ये देखिए मैगी, गुलाब जामुन, मक्खियाँ भी बना रही यार, और ये जलेबी। तो गाइज ये फाइनली हम नीचे उतर रहे हैं। ये देखिए नीलकंठ मार्ग इस साइड है, और मैं आपको मंदिर दिखा दूं। देखिए और रहा मंदिर, देखो भाई ये रहा मंदिर, देखो और रहा मंदिर भाई। अभी काफ़ी रास्ता बचा हुआ है, लेकिन नीचे उतरने वाला है। तो गाइस ये ढलान आ गई यहाँ से, ये देखिए अब तो ढलान ही ढलान है, फिर ऊपर चढ़ना पड़ेगा। सो गाइस ये सड़क बनी थी 2019 में, और ये देखिए 2022 में इसका हाल बेहाल। ओहो पत्थर। तो गाइस ये व्यू देखिए कितनी ऊंची पड़ी है, और ये रास्ता यहाँ से ऐसे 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 घूम के और फिर जाएगा मंदिर की तरफ।
अब थोड़ी ये नीचे वाली ढलान आ गई है। ये देखिए गाइस, ये पहुंच चुके Neelkanth मंदिर मार्ग पे। ये देखिए। सो गाइस ये पहुंच चुके हैं हम, अभी जाएंगे नीचे। वो देखो कितने दूर दूर पहाड़ दिख रहे हैं वहाँ पे, बिल्कुल ढलान है यार।
तो ना दे तो। अरे उन घूमने तो आ जाते हैं यार, उल्टी फुल्टी करते बैठते। आज तो वहाँ नहाए के शांत है जाते अभी देखिए।
चल। ऐसा बिल्कुल।
ये देखिए गाइस फॉरेन से भी आए हुए हैं लोग।
ये लकड़ी सी लगे हैं।
तूने ले लिया फिर? और गाइस देखिए अभी भी यार पाव में छाला बन के फूट गया है। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे अभी छाला बन गया था पाव में, फूट गया वो, थोड़े बहुत खून आए।
ले भैया सही आया, सुनो सही आया फोटो। इधर आ गया सेल्फी लेने के लिए।
तो गाइस ये देखिए बारिश के दिनों पे यहाँ पे पानी पहुँच जाता है, ये नदियाँ चलने लग जाती बारिश के दिनों में। अभी तो सूखी पड़ी हुई है ये।
अभी तो बिल्कुल सूखी हुई है, लेकिन बारिश आएगी तब भर जाएगी, ये नीचे जाएगा सारा पानी। ये देखिए गाइस, यात्रियों के लिए विश्राम हेतु उचित व्यवस्था, नीलकंठ महादेव पौड़ी गढ़वाल। ये देखिए ऊपर यहाँ पे रुक सकते हो आप, मंदिर के जस्ट बाहर थोड़ी देर पहले ही है और अब ज़्यादा दूर नहीं बचा। तो गाइस ये देखिए सावन आने वाला है तो भीड़ बहुत ज़्यादा होगी, तो उसके लिए ये देखिए ग्रिल लगा रहे हैं, अभी वेल्डिंग करेंगे यहाँ पे। ये देखिए आने जाने का रास्ता अलग अलग कर रहे हैं। सो गाइस हम पहुँचे हैं 4:03 पे, 12:06 पे चले थे, तो 4 घंटे से 3 मिनट पहले पहुँच गए हम। ये लाइन लगी हुई है, ये देखो कितनी लंबी लाइन लगी हुई है। तो अभी बाबा जी के दर्शन करके आएंगे। बहुत टाइम लग गया यार, 2-2.5 घंटे सोच रहे थे, 4 घंटे लग गए पूरे।
उधर से भी नंबर है जल्दी का, 11 से 11 या
ये देखिए गाइस लाइन रुक नहीं रही, चल रही है सही स्पीड में। जय जय हर हर महादेव, हर महादेव। ये सो गाइस ये देखिए नीलकंठ मंदिर का मुख्य प्रवेश द्वार, यहाँ से एंटर करेंगे अब हम ही, यहाँ से एंट्री है। ये देखो जय जय हर महादेव, हर हर महादेव, जय। जा आज जय जय।
सो गाइस ये देखिए मंदिर, और ये साउथ वाला डिज़ाइन है इस मंदिर में, साउथ में होते हैं ऐसे डिज़ाइन।
ना ना साउथ के कलाकार। ये कैमरा लगा हुआ है। हाय हाय गाइस, ये मैं हूँ, ये पता नहीं कौन है। हम इंसान है।
हर हर महादेव। सो गाइस दर्शन कर लिए अभी अच्छे से, और बहुत ही मतलब भीड़ ज़्यादा नहीं थी, लाइन जल्दी जल्दी आगे बढ़ रही थी। और गाइस दर्शन कर लिए अच्छे से, और यार मैं तो यही कहूँगा मज़ा आ गया। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, घर घर महादेव।
5-5 रुपए आओ, बोले आओ, यही है सावन तेल, 5-5 रुपए, 5 रुपए, 5 रुपए, 5 रुपए, मार 5 रुपए, 10 के दो, 10 के दो, सिंगल किसी को नहीं मिलेगा, 5-5 रुपए, 10 के दो, 10 के दो, 10 के दो, 5 रुपए, 5 रुपए, हर माल 5 रुपए लगे।
सो गाइस 12 बजे चले थे और 5 बजे मतलब हम पहुंच भी गए और दर्शन भी कर लिए। जो ये बोलते हैं ना 2 घंटे में चढ़ जाते हैं, तो भाई नॉर्मल बंदे नहीं चढ़ पाते 2 घंटे में, उनको लग जाते 3-4 घंटे आराम से, वो भी सही स्पीड में चले तब। 2 घंटे में तो ये लगा लो आपको 13-14 किलोमीटर ऊपर ही भागना ही भागना पड़ेगा। और ऐसी चढ़ाई है ऐसे, और कई जगह तो ऐसे है, और ऐसे ऐसे तो बिल्कुल ही कम है, 400-500 मीटर की होगी ऐसे ऐसे तो। और गाइज चढ़ाई यार सच में टफ है।
और रोड भी इतना बढ़िया नहीं है, रोड भी ख़राब है यार, अच्छा नहीं बोल सकते, क्योंकि पूरी मैं तो बिना चप्पलों के आया हूँ या बिना शूज़ के, तो यार मेरे को तो ज़्यादा ही पता होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा मतलब ये लगा लो ना के बराबर, इससे अच्छा तो कच्चा ही ठीक था, क्योंकि वो कंकर फैले हुए हैं सारी रोड पे। तो यार आप आओ तो यार चप्पल पहन के आना। तो अभी तो नीचे जा रहे हैं, थोड़ी सी चढ़ाई है दोबारा और फिर नीचे उतर जाएंगे हम। देखते हैं कितना टाइम लगता है। अभी 5:20 हो गई है। आप 5-10 मिनट यहाँ बैठे थे, पानी पिया था थोड़ा। नीचे उतर रहे हैं यार, थोड़ी सी चढ़ाई है 1-1.5 किलोमीटर की है। पसीने देखो, बहुत डेंजर वाले पसीने हैं। ये गाइस उतर रहे हैं यार,
ये बन जाएगा एक बार तो वहाँ से सब सामान शिफ्ट कर देंगे। ये
वाह जी वाह। इसी पे क्यों चढ़े थे, अभी इसी से उतर रहे हैं, पूरे खड़े कट्टे हैं। चलो चलो पहुंच गए, बस 400-500 मीटर की है ऊंचाई बस, फिर तो नीचे ही जाना है। चलो गाइस नीचे उतर ले यार एक बार, फिर रात भी होने वाली है, जानवरों का भी खतरा रहता है यहाँ पे।
आप ऐसा करो वहीं चले जाओ भैया के पास ही।
नहीं, आप मैं आप लोगों के साथ चली जाऊंगी।
चलो आ जाओ आराम। कुछ नहीं है।
बनाऊंगे।